स्टूडेंट्स, आइए बेटा आज हम एक नई थ्री डी शेप के बारे में सीखेंगे जो कि बेलन है, cylinder. और हम डेली लाइफ में आप देखते हो कितनी तरह की शेप्स हमारी इस शेप्स में हमें दिखाई देती हैं, है ना। सारे जार्स होते हैं आपके, कंटेनर्स होते हैं, बॉटल्स होती हैं दवाइयों की, शीशियाँ, क्रीम्स, कुछ भी। और ये देखिए एक ये खीरे को मैंने इस शेप में काटा है, है ना, तो सिलेंड्रिकल शेप में। तो हम देखते हैं कि हमारे आसपास हम बहुत सारी चीज़ों से घिरे हुए हैं और हम अगर मैथमेटिकली देखने लगे तो हमें हर चीज़ में एक नई शेप दिखाई देगी, है ना। तो आज हम cylinder के बारे में सीखेंगे इसका, क्योंकि ये थ्री डी शेप है तो इसके आप तीन चीज़ें ही निकाल पाएंगे, curved surface area, total surface area और वॉल्यूम, जैसा अभी हमने क्यूबॉइड और क्यूब में सीखा था। देखिए बेटा, ये मेरे पास एक क्यूब है, cylinder है, है ना, दिख रहा है आपको वही शेप cylinder. अब मैं इसे खोलती हूँ तो मैं देखती हूँ कि इसमें मेरे को क्या-क्या दिखाई देता है। ये देखिए, तो जब आपने इसके फॉर्मेट को ओपन किया तो हमने देखा कि मेरे पास दो तो सर्कल हैं ये, है ना, और बीच में क्या है बेटा, ये एक रेक्टेंगल आयत। क्लियर दिख रहा है आपको, सबको पता चल रहा है? देखिए इस तरीके से था ना ये, ऐसे, इट वाज लाइक दिस, ऐसे बंद था बिल्कुल। और जब मैंने इसको खोला, ध्यान से कटिंग करी हमने, तो हमने देखा कि एक सर्कल ऊपर बनता है इसके और एक सर्कल नीचे बनता है बेटा। तो इस तरीके से इसकी शेप होती है और बीच में आयत होता है। तो ये शेप मुझे अब समझ आ गई। अब मैं इसके तीनों डायमेंशंस निकालने की कोशिश करूंगी। देखिए बेटा, ये सर्कल है इसका, तो जब मैं इसे, ये ऐसे था तो इसकी ये बाउंड्री, ये बाउंड्री क्या चीज़ है, इसकी ये बाउंड्री उतनी ही थी जितने की सर्कल की परिधि थी, जितने सर्कल का सरकमफ्रेंस था, है ना। देखिए अब मैंने इसको ओपन कर दिया तो ये जो सर्कल का सरकमफ्रेंस था वो इस आयत की लंबाई बन गई। अब तो सर्कल का सरकमफ्रेंस कितना होता है, टू पाई आर, है ना। और अगर मैंने इसकी ऊंचाई को एच मान लिया तो इसका कर्व्ड Surface Area क्या हो गया। कर्व्ड Surface Area का कंसेप्ट हम अच्छे से समझ चुके हैं, वो सिर्फ आउटर चारों दीवारों का एरिया होता है, है ना बेटा। उसमें आप ऊपर का टॉप नहीं लेते और बेस भी नहीं लेते हैं। तो अगर मैं आपसे कर्व्ड Surface Area पूछती हूँ तो आपको सिर्फ ये बीच वाला पोर्शन लेना है। तो बीच वाला जो आयत बन रहा है उसका क्षेत्रफल कितना बन जाएगा, ये टू पाई आर लेंथ है इसकी और एच इसकी ऊंचाई है, तो इसका क्षेत्रफल क्या बन गया बेटे, टू पाई आर एच।
जबकि आर सर्कल की त्रिज्या है, इस वाले सर्कल की, और ऊपर नीचे सेम होते हैं। तो आर अगर सर्कल की त्रिज्या है तो इसका कर्व्ड Surface Area बन गया टू पाई आर एच। अब हम निकालते हैं इसका टोटल Surface Area। इसका मतलब मुझे ऊपर का भी टॉप भी कंसीडर करना है और बेस भी कंसीडर करना है। तो इसके कर्व्ड Surface Area में आप इसका क्षेत्रफल भी जोड़ लोगे और इसका भी, जबकि हमें पता है कि इसका क्षेत्रफल क्या है, पाई आर स्क्वायर, और ऐसे ही इसका भी क्षेत्रफल क्या है, पाई आर स्क्वायर, है ना। अब टोटल कर लो इन तीनों का, तो क्या बन गया, two pi R H plus pi R square plus pi r square, so that is two pi r h plus two pi r square. Now you can take two pi r common, so अंदर क्या बच जाएगा, h plus r, and this is the final formula. तो आपको कंसेप्ट भी देखिए समझ आ गया, बीच का एरिया और ऊपर का एरिया प्लस नीचे का एरिया बेटा, है ना। और आपको देखो मेरे ख्याल में बिल्कुल अच्छे से समझ आ गया होगा, क्योंकि ये सर्कल है इसलिए पाई आर स्क्वायर, ये सर्कल है ये पाई आर स्क्वायर, और ये आयत है जिसकी लेंथ टू पाई आर है और एच इसका हाइट है, तो इसका टू पाई आर एच बन गया था। अब तीसरी चीज़ हमारी क्या रह जाती है, वॉल्यूम। वॉल्यूम हमेशा क्या होता है, area of the base into height. Volume आप किसी भी चीज़ का निकालते हो, कैसे निकालते हो, हाइट को उसके बेस के एरिया से मल्टीप्लाई कर देते हो। तो बेस का एरिया क्या है, पाई आर स्क्वायर, और हाइट कितनी है, एच, तो फॉर्मूला बन गया ये अब हमारा simple, pi r square h. So I hope बेटा कि अब आपको बिल्कुल क्लियरली ये तीनों फॉर्मूले अच्छे से समझ आ गए होंगे और आप कभी भी फॉर्मूला पुट करने में कोई गलती नहीं करेंगे। कर्व्ड Surface Area सिर्फ ये चारों का एरिया, टोटल में टॉप भी बेस भी, वॉल्यूम में area of the base into height. Okay बेटा, all the best, keep on learning, stay blessed.